नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T U G C NET विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई आठ हिंदी नाटक पढ़ रहे हैं और इसमें हमने दो तीन नाटक अपने कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोज़ हमारी नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें भी चेक कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे जयशंकर प्रसाद का नाटक चन्द्रगुप्त। इससे पहले हमने स्कंदगुप्त नाटक कर लिया था और वहाँ पर हमने बहुत सारी चीज़ें जयशंकर प्रसाद के बारे में और इनके नाटकों के बारे में जान ली थी। तो आज हम चन्द्रगुप्त नाटक के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। यहाँ पर जो पहली स्लाइड मैंने रखी है, देखिए ये वाली स्लाइड के बारे में हम पीछे वाली वीडियो में भी बात कर चुके हैं, जहाँ पर हमने इनके नाटकों को याद रखने की एक ट्रिक देखी थी। एक बार फिर से इसको देख लेते हैं और आज हम इनके नाटकों के प्रमुख विषयों के बारे में चर्चा करेंगे। तो देखिए, सज्जन का कल्याण हुआ करुणा और प्रायश्चित से। राजा विशाख के शत्रु के यज्ञ में की गई थी कामना कि स्कंदगुप्त एक घूंट पीकर चंद्रगुप्त का स्वामी बनेगा। ठीक है, तो ये वाली जो ट्रिक है ये आप याद रख सकते हैं, क्योंकि इनके जो नाटक हैं इनको क्रमानुसार रखने के लिए कहा जाता है और पूछा जाता है। लगभग बारह तेरह इनके ये नाटक हैं यहाँ पर। इनमें से जो एक घूंट है, देखिए ये क्या है, ये इनका जो माना जाता है एकांकी भी इसको कहा जाता है, इसलिए इनके जो अन्य जो हैं जो नाटक हैं वो बारह नाटक हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि इनके इन बारह नाटकों के प्रमुख विषय या इनका आधार क्या है। अगर हम बात करें सज्जन की, तो इसका जो प्रकाशन वर्ष 1910 है, जबकि इसका जो आधार है देखिए ये महाभारत की कथा वस्तु पर आधारित इनका नाटक है। इसके बाद देखिए दूसरा जो इनका नाटक है कल्याणी परिणय, ये इन्होंने 1912 में लिखा था और इसमें जो विषय है देखिए चंद्रगुप्त व सेल्यूकस की इसमें कथा है। तो अधिकतर इनके जितने भी नाटक हैं उसमें क्या मिलता है आपको, जो ऐतिहासिक पात्र हैं उनके ही बारे में देखने को मिलता है, इसीलिए इनको क्या जाना जाता है, ऐतिहासिक नाटककार के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है देखिए करुणालय, ये 1912 में ही इन्होंने लिखा था। इसमें क्या है, हरिश्चंद्र और विश्वामित्र के पौराणिक आख्यान मिलते हैं। हरिश्चंद्र व विश्वामित्र, ये इसलिए विषय वस्तु मैं आपको बता रहा हूँ हर एक नाटक की, क्योंकि जयशंकर प्रसाद के जो नाटक हैं उनकी विषय वस्तु के बारे में अक्सर प्रश्न पूछ लिए गए हैं और ये जितने भी चीज़ें मैं आपको करवा रहा हूँ ये प्रीवियस ईयर के पेपर्स में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं इस तरीके से प्रश्न, तो इनकी विषय वस्तु के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है देखिए प्रायश्चित, ये भी इन्होंने 1913 में लिखा था और इसमें जो जयचंद के मूर्खतापूर्ण कुचक्र के कारण पृथ्वीराज का अंत दिखाया गया है। तो ये वाला प्रश्न जो यहाँ से प्रश्न एक पूछा गया था, जो हिमाचल प्रदेश सेट की परीक्षा थी, वहाँ में वहाँ पर ये प्रश्न पूछा गया था कि जयचंद के मूर्खतापूर्ण कुचक्र के कारण पृथ्वीराज का अंत किस नाटक में दिखाया गया है। तो इसका जो सही उत्तर होना था प्रायश्चित। ठीक है, आगे है देखिए राज्यश्री 1915 में लिखा था। इसका जो आधार है देखिए, या यूं कहें इसकी जो विषय वस्तु है वो किसके ऊपर लिखी गई है, वो है हर्षचरित तथा चीनी यात्री ह्वेनसांग का ऐतिहासिक विवरण इसमें देखने को मिलता है।
अगला जो इनका नाटक है देखिए विशाख, ये इन्होंने लिखा था 1921 में और इसका जो कथानक है देखिए कलहण की राजतरंगिणी के आरंभिक अंश के आधार पर निर्मित है, है ना। तो ये हो गए इनके छह जो पहले के नाटक हैं। इसके बाद अजातशत्रु 1922 में लिखा था और इसमें तीन राज परिवारों मगध, कौशल और कौशाम्बी को केंद्र में रखकर, है ना, शासकों की महत्वाकांक्षा और सत्ता लिप्सा को दिखाया गया है। तो अजातशत्रु में देखिए तीन राज परिवारों को केंद्र में रखा गया है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा अजातशत्रु और इसका रचना काल है 1922। नेक्स्ट देखिए जनमेजय का नागयज्ञ, ये इन्होंने 1926 में लिखा था और इसमें जो परीक्षित हैं राजा, उनके जो प्रतापी पुत्र जनमेजय पिता का बदला लेने के लिए नागों का विध्वंस करना चाहता है। तो ये इसमें क्या है, इसका मुख्य विषय है कि उसका जो पुत्र है जनमेजय वो क्या है, पिता का बदला लेने के लिए नागों का विध्वंस करना चाहता है। अगला है देखिए नौवां इनका जो नाटक कामना 1927 में इन्होंने लिखा था और इसमें क्या है कि संस्कृत के जो प्रबोध चंद्रोदय की भांति अन्य उपदेशक नाटक हैं और इसमें भावनाओं को नाटकीय पात्रों का रूप दिया गया है, है ना, प्रबोध चंद्रोदय की भांति है ना। अगला है स्कंदगुप्त, ये 1928 में, और इसके बारे में हमने अपनी पीछे वाली वीडियो में विस्तार से बात कर ली है कि स्कंदगुप्त में क्या-क्या इसका मुख्य विषय है। कुमारगुप्त के विलासी साम्राज्य की स्थिति है, उसके आंतरिक कलह का चित्रण उसमें है और भविष्य में उसकी जो क्षतिपूर्ति जो हुई है उसका चित्रण उसमें किया गया है। ये सारी चीज़ें कहाँ हैं, स्कंदगुप्त में देखने को मिलती हैं। इसके बाद है एक घूंट, और ये मैंने पहले भी कहा कि आपको कि एकांकी के रूप में जाना जाता है इसको। आनंदवादी सिद्धांत को व्यवहारिक भूमि पर खड़ा किया गया है इसमें। क्लियर है। चन्द्रगुप्त, जिसके बारे में हम आज की इस लेक्चर में पढ़ेंगे, 1931 में इसको लिखा गया था और इसका जो कथानक है देखिए प्रसिद्ध ऐतिहासिक घटनाओं अलेक्जेंडर का आक्रमण, या जिसको अलेक्जेंडर भी कहते हैं, है ना, अलेक्जेंडर का आक्रमण, नंदवंश का नाश, सेल्यूकस का पराभव और चंद्रगुप्त की प्रतिष्ठा के आधार पर निर्मित है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके केंद्र में देखिए, ऐतिहासिक घटनाएं हैं, अलेक्जेंडर है, नंदवंश है, सेल्यूकस है और चंद्रगुप्त है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये इसमें देखने को मिलती हैं। अगला जो आखिरी इनका नाटक है देखिए, यह है ध्रुव स्वामिनी 1933 में, और ये वाला नाटक हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है, तो इसको भी हम एक अलग पूरी की पूरे लेक्चर में इसको पढ़ेंगे। और इस नाटक में देखिए विशाख के जो देवी चंद्रगुप्त हैं उनके आधार पर लिखा गया है इस नाटक को, तो इसको हम विस्तार से आगे वाली अपनी वीडियो में देखेंगे। ये थे दोस्तों इनके नाटकों के प्रमुख विषय कि किस नाटक में किस चीज़ को इन्होंने आधार बनाया और क्या उसका मुख्य विषय है। अब हम देख लेते हैं कि जो चंद्रगुप्त नाटक है उसके बारे में थोड़ी सी चीज़ें जान लेते हैं। इसका जो रचना काल 1931 ये हम प्रारंभ से ही करते आए हैं और इसका जो विषय है ये मैंने ये भी मैंने आपको बता दिया है कि इसके विषय में कौन कौन सी चीज़ें हैं जो फिर इसके कुल अंक की अगर बात करें तो इसमें चार अंक हैं और 1931 में देखिए इस नाटक का जो प्रकाशन है वो अभिनव चंद्रगुप्त के नाम से किया गया था, है ना। चंद्रगुप्त था इसका नाम, लेकिन 1931 में इसका नाम क्या कर दिया था, किससे प्रकाशन हुआ था इसका, अभिनव चंद्रगुप्त नाम से। लेकिन आज भी हम इसको किससे याद रखते हैं, चंद्रगुप्त नाम से ही जाना जाता है ये नाटक इनका। तो ये थी चंद्रगुप्त नाटक के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अगर इसके प्रमुख पात्रों की बात करें हम तो देखिए इसके जो प्रमुख पात्र हैं, चंद्रगुप्त जो इस नाटक का नायक भी है और धीरोदात्त नायक है ये। तो धीरोदात्त, धीरोद्धत, धीर ललित, ये अलग अलग तरीके से नायक के प्रकार होते हैं। इन नायक के प्रकारों को हम जब हम अपना काव्यशास्त्र पढ़ेंगे वहाँ पर हम देखेंगे कि नायक के कितने प्रकार होते हैं और उनमें से जो प्रमुख माना जाता है वो धीरोदात्त माना जाता है और धीरोदात्त ही नायक जो क्या है चंद्रगुप्त नायक इस नाटक में दिखाया गया है, जिसमें निर्भीकता, दृढ़ता, विनयशीलता, आत्मविश्वास इत्यादि जो गुण विद्यमान हैं। तो ये तो हो गई चंद्रगुप्त की बात। अगर हम दूसरे जो प्रमुख पात्र की बात करें तो वो है चाणक्य। तो चाणक्य के जरिए ही चंद्रगुप्त जो है इतनी विजय हासिल करने में सक्षम हुए थे, है ना। तो जो चंद्रगुप्त थे देखिए उसके नेतृत्व, उसके नीति के परिणाम स्वरूप ही जो मालव राजकुमार सिंहरण तथा शूद्रकगण जो हैं ये राज्य मिलकर चंद्रगुप्त के नेतृत्व में अलेक्जेंडर का भीषण प्रतिरोध करते हैं। तो मतलब कि चाणक्य जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं चंद्रगुप्त की विजय में, ठीक है। उसके बाद अगले जो पात्र हैं देखिए ये सिंहरण पात्र है। हालांकि ये एक गौण पात्र के रूप में इस नाटक में दर्शाए गए हैं, परंतु जो अन्य पात्र हैं देखिए उन पात्रों पर इनका जो है अधिक प्रभाव देखने को मिलता है, जिसमें से चाणक्य हो गया, चाहे चंद्रगुप्त हो गया या अलका या अंबिक, तो इन पात्रों पर इनका प्रभाव ज़्यादा देखने को मिलता है। और नाटक को आगे चलाने में एक तरीके से एक प्रधान कुंजी का ये कार्य करते हैं सिंहरण। उसके बाद अगले जो पात्र हैं देखिए आम्भीक हैं और शकटार हैं, राक्षस है, पर्वतक जिसको आप यूँ कह सकते हैं पर्वतेश्वर जो पंजाब का राजा है और पोरस के नाम से प्रसिद्ध है, ठीक है। फिर जो सेल्यूकस है इसमें, है ना, जो कार्नेलिया है उसकी, उसके जो पिता हैं वो कौन है, वो सेल्यूकस हैं, ठीक है। तो ये तो हो गए जो प्रमुख पात्र जो पुरुष पात्रों में थे। अगर नारी पात्रों की बात करें तो अलका है इसकी जो प्रमुख पात्र है। देखिए गांधार नरेश की पुत्री और आम्भीक की ये क्या है, बहन है, ठीक है। तो आम्भीक की बहन का नाम क्या है, अलका है जो, और ये कहानी जो हमारी नाटक है इसकी जो ये प्रमुख पात्र हैं। राजकुमारी अलका साहसी, राष्ट्रप्रेमी, दयालु, गुणवान और प्रधान नारी पात्र है ये देखिए। तो ये ये इसके गुण हैं, साहसी है, राष्ट्रप्रेमी है, दयालु है, ठीक है। तो ये अलका के बारे में थी बात। और इनकी जो प्रमुख पंक्तियां भी हैं जो इस नाटक में हैं, जो बहुत बार पूछी जाती हैं परीक्षा में, ठीक है, जो हिमाद्री तुंग श्रृंग वाली है ना, वो अलका की ही पंक्तियां हैं। उसके बाद मालविका आते हैं जो दूसरी पात्र है इसकी, नारी पात्र। ये सिंधु देश की बालिका है, तो सिंधु देश की है। वह सामान्य व अशिक्षित होने पर भी स्वाभिमान, संघर्षशीलता व आत्मोत्सर्ग की क्षमता से परिपूर्ण है ये। तो देखिए ये अशिक्षित हैं लेकिन बावजूद उसके ये क्या है, स्वाभिमानी है, संघर्षशील है और आत्मोत्सर्ग की क्षमता से परिपूर्ण है ये, ठीक है ना। तो ये मालविका के बारे में है। कार्नेलिया है और ये मैंने पहले भी आपको बता दिया कि सेल्यूकस की क्या है, पुत्री है, ठीक है। अगली जो प्रमुख पात्र है वो है कल्याणी और सुवासिनी। तो ये प्रमुख पात्र हैं चंद्रगुप्त नाटक के। इन्हीं पात्रों के जरिए आपकी कथावस्तु जो है वो आगे चलती रहती है। इसके अलावा अन्य भी पात्र हैं, वो पात्र हम जब नाटक के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पर हमें उनको ज़्यादा अच्छे से पता चल पड़ेगा कि कौन-कौन से इस पे पात्र हैं। जयशंकर प्रसाद के नाटकों में पात्रों की अधिकता देखने को मिलती है और इसी के चलते इनके पात्रों की कई बार आलोचना भी की जाती है और इनके संवाद भी हैं वो भी काफ़ी लंबे लंबे होते हैं। और ये कहा जाता है कि जयशंकर प्रसाद के जो नाटक हैं वो पढ़ने के लिए ज़्यादा हैं, बल्कि इनका अभिनय अगर करना चाहें तो वो नहीं कर पाते हम, ठीक है। तो इस तरीके का आरोप इनके नाटकों के ऊपर लगता रहता है। तो ये तो हो गई इनके प्रमुख पात्रों के बारे में बात। अब देख लेते हैं कि इन प्रमुख पात्रों के कथन क्या-क्या हैं। इनसे प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है और पीछे 2016 से लेकर के 2019 तक या 20 तक यूँ कहें आज तक जितने भी परीक्षाएं हुई हैं 16 के पश्चात, वहाँ पर चंद्रगुप्त नाटक के प्रमुख कथनों से प्रश्न ज़रूर पूछा गया है या फिर जयशंकर प्रसाद के नाटकों के पात्रों के बारे में पूछा गया है कि किसने कौन सा कथन कहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ एक जो प्रमुख कथन है वो मैंने रख दिए हैं। मुझे इस देश से जन्मभूमि के समान स्नेह होता जा रहा है। तो ये कथन किसका है, देखिए ये है कार्नेलिया का। यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वालामुखी है। तो ये वाला कथन भी कार्नेलिया का ही है। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहां पहुंच मिलता अनजान क्षितिज को एक सहारा। तो ये वाली पंक्तियां भी किसकी हैं, कार्नेलिया की ही हैं। तो पहले स्लाइड में जो क्या है सारी की सारी पंक्तियां किसकी हैं, कार्नेलिया की ही हैं और इनको पूछा गया है पेपर में और हो सकता है आने वाले एग्जाम में इनको फिर से पूछा जाए। नेक्स्ट है देखिए, अतएव दो बाल बालुकापूर्ण कगारों के बीच में एक निर्मल स्रोस्विनी का रहना आवश्यक है। तो ये वाला कथन किसका है, ये है चाणक्य का। तो ये वाले कथन चाणक्य ने, या यूं कहें जितने जो भी पात्र इसमें कह रहे हैं इन कथनों को, ये किसके लिए कह रहे हैं, है ना, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसके लिए हमें अपना उपन्यास, अपना जो नाटक है वो पूरा का पूरा पढ़ना पड़ेगा। अगर आपके पास नाटक की पीडीएफ नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में मेरा जो टेलीग्राम लिंक है वो दिया हुआ है, वहाँ पर इसको क्लिक करके सीधे मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं और वहाँ पर आपको जितने भी हमारे नाटक, उपन्यास, कहानियाँ हैं उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी।
नेक्स्ट देखिए, भाषा ठीक करने से पहले मैं मनुष्य को ठीक करना चाहता हूँ। तो ये बात भी किसने कही है? चाणक्य ने ही कही है। अगला जो कथन है, समझदारी आने पर यौवन चला जाता है, जब तक माला गूंथी जाती है फूल कुम्हला जाते हैं। तो ये वाली बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं इनकी जो दो है। देखिए, भाषा ठीक करने से पहले मनुष्य को ठीक करना चाहता हूँ, या फिर समझदारी आने पर यौवन चला जाता है, जब तक माला गूंथी जाती है फूल कुम्हला जाते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने इनको थोड़ा सा हाईलाइट किया हुआ है, क्योंकि ये चाणक्य के ही कथन है और चाणक्य जो एक प्रमुख पात्र है और बहुत महत्वपूर्ण पात्र है जो नाटक का, और इसके कथन, एक एक जो कथन है वो बहुत ज़रूरी है, हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए। महत्वाकांक्षा का मोती निष्ठुरता की सीपी में रहता है, तो ये वाला कथन भी किसका है? ये भी चाणक्य का ही कथन है। तो चार कथन चाणक्य के मैंने यहाँ पर रख दिए हैं आपके बीच में। चन्द्रगुप्त नाटक के अगले जो कथन है देखिए वो है, हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। तो ये वाली पंक्तियाँ बहुत बार परीक्षा में पूछी गई हैं और जब भी हिंदी का कोई एग्ज़ाम होता है तो वहाँ पर हो सकता है इसको पूछे जाने की संभावना अधिक रहती है इस नाटक की पंक्तियों की। तो ये वाली पंक्तियाँ हैं अलका की, ठीक है। संसार भर की नीति और शिक्षा का अर्थ मैंने यही समझा है कि आत्मसम्मान के लिए मर मिटना ही दिव्य जीवन है। तो ये वाली पंक्तियाँ किसकी हैं? ये हैं चंद्रगुप्त मौर्य की, जो इस नाटक का प्रमुख पात्र हैं। तो जो जो जिन जिन प्रश्नों को बनने की संभावना इस नाटक से थी वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। इसके विषय वस्तु क्या है और इसके प्रमुख पात्र कौन कौन से हैं और पात्रों के कथन कौन कौन से हैं, वो चीज़ें मैंने आपके बीच में रख दी हैं। तो ये थी जयशंकर प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक के बारे में थोड़ी सी जानकारी कि इनका रचना काल कब था, क्या इसकी विषय वस्तु थी और किस शीर्षक से ये बाद में प्रकाशित हुआ था और कौन कौन से इसके पात्र हैं और उन पात्रों के प्रमुख कथन कौन कौन से हैं। प्रश्न बनने की संभावना इसी तरीके से ही रहती है कि कौन पात्र हैं, कब रचा गया और क्रमानुसार रखने को आते हैं। तो जो जो चीज़ें थी वो सारी मैंने टच करने की कोशिश की है। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।